सो, हमने नेक्स्ट पार्ट में सीखा था कि हमने यहाँ पे Adsterra के एक वेरीफाई अकाउंट यहाँ पे कैसे क्रिएट करना है और सेकंड पार्ट ये हमारा आ गया है। और यहाँ पे हम सीखेंगे ये सेकंड वाला पार्ट में कि आप लोग अपने वर्डप्रेस website में फ्री डोमेन और फ्री होस्टिंग यहाँ पे कैसे कनेक्ट कर पाओगे गाइस। और ये मज़े की बात क्या है पता है, यहाँ पे आप ये जो सेटअप है पूरा का पूरा आप यहाँ पे अपने फ़ोन से ही कर पाओगे। और ये Adsterra के यहाँ पे प्रीमियम कोर्स का ही सेकेंड पार्ट है। शायद ये वीडियो यूट्यूब से डिलीट भी हो जाए, तो मुझे यहाँ पे कुछ टर्म एंड कंडीशन को फॉलो मैं नहीं कर रही हूँ, तो शायद ये वीडियो मेरी यूट्यूब से डिलीट भी हो सकती है। तो गाइस अगर ये वीडियो यूट्यूब से डिलीट हो जाएंगी तो फिर मैं आप लोगों को यही वीडियो टेलीग्राम पे प्रोवाइड करवा दूंगी। तो मैं आप लोगों के लिए यूट्यूब पॉलिसी के खिलाफ जाके मैं ये वीडियो अपलोड कर रही हूँ फ्रेंड्स। तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो ये इस वाले पार्ट में मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे थ्री पार्ट यहाँ पे कवर करूँगी। मैं इस वीडियो को ज़्यादा यहाँ पे लॉन्ग हो जाएंगी क्योंकि थ्री पार्ट को मैं यहाँ पे कवर कर रही हूँ। पहले तो हम वर्डप्रेस और डोमेन और फ्री होस्टिंग को यहाँ पे सेटअप करेंगे और वो भी फ्री अपने मोबाइल से करेंगे, ठीक है। थर्ड स्टेप स्टेप में हम यहाँ पे करेंगे वर्सेस सेटअप वर्डप्रेस website. तो यहाँ पे ये भी हमारे इसी वीडियो में आ जाएगा। और Adsterra की जो डायरेक्ट लिंक है सेटअप वो भी वर्डप्रेस के साथ हम कैसे कनेक्ट करेंगे तो वो भी पार्ट यहाँ पे आ जाएगा। तीन पार्ट को हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं आज की वीडियो में। तो आज की वीडियो गाइस थोड़ी लंबी हो सकती है क्योंकि तीन पार्ट को हम यहाँ पे कवर करेंगे, तो वीडियो में कंटिन्यू बने रहिए क्योंकि ये पॉलिसी के खिलाफ है, फिर भी मैं ये वीडियो अपलोड कर रही हूँ। तो इस वीडियो को पूरा कंप्लीट वॉच कीजिएगा। तो देखिए फ्री डोमेन और फ्री होस्टिंग की website बनाने के लिए सबसे पहले हम ट्रिपल ज़ीरो वेब होस्ट का यहाँ पे यूज़ करेंगे। बहुत ही अमेजिंग website है, इसको मैं सूरत से ही मैं यूज़ करती आई हूँ। सूरत में जब स्टार्टिंग से मैं ब्लॉग ब्लॉगिंग सीख रही थी तब मैंने ये यूज़ किया था, इसलिए मैंने आप लोगों को यही बताया। देखिए तो अभी आप इसके ऊपर आएंगे तो यहाँ पे फ्री साइनअप के ऊपर आप लोगों को यहाँ पे क्लिक करना है। आपकी जो ईमेल आईडी है उसके ऊपर आप लोगों को यहाँ पे डायरेक्ट गूगल का भी ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप लोगों को लॉग इन विद गूगल कर लेना है। लॉग इन विद गूगल करूँगी तो आप लोगों के यहाँ पे बहुत जो भी अकाउंट है गूगल के वो यहाँ पे शो हो जाएंगे। तो कोई भी एक अकाउंट को यहाँ पे आप लोगों को सिलेक्ट कर लेना है, तो उससे ये डायरेक्ट हो जाएगा, लॉगिन ही हो जाएगा, ठीक है। तो ये थोड़ा स्टेप बहुत ही ईजी है, तो आप इस स्टेप को यहाँ पे फॉलो कर सकते हो। अभी आपको गो टू ओल्ड पैनल पे भी आप आ, कर सकते हो या फिर क्रिएट न्यू website के ऊपर भी आप क्लिक कर सकते हो। तो क्रिएट न्यू website के ऊपर अगर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप लोगों को क्रिएट न्यू website का यहाँ पे सबसे पहले नाम देना है। फिर जैसे कि मेरा नाम यहाँ पे मैं दे दे दूँ धर्मिष्ठा, और नीचे दे दूँगी यहाँ पे कुछ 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 भी रैंडम सा पासवर्ड यहाँ पे दे दूंगी। अगर फ्रेंड्स यहाँ पे आप पासवर्ड यहाँ पे थोड़ा आप लोगों को डिफिकल्ट हो सकता है तो मैं आप लोगों को यहाँ पे ओल्ड सी पैनल का भी यहाँ पे आप लोगों को बता देती हूँ, वो आप लोगों के लिए यहाँ पे ईजी रहेगा। तो देखिए अभी यहाँ पे हम गो टू ओल्ड पैनल पे ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे ये आप लोगों को स्टेप बहुत ही ईजी रहेगा क्योंकि ये जो ओल्ड वाला डैशबोर्ड है ना वो आप लोगों को यहाँ पे यहाँ पे देखिए लेट्स क्रिएट सम मैजिक के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप लोगों को देखिए learn for developing, website developing, online store, create web designing, यहाँ पे आप लोगों को ऐसे ऐसे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। लेकिन आप लोगों को स्टार्ट अ ब्लॉग के ऊपर क्लिक करना है। अभी यहाँ पे फूड, फैशन, टूरिज्म कुछ भी, तो मैं हेल्थ एंड वेलनेस को यहाँ पे सिलेक्ट कर लूँगी। अभी यहाँ से कुछ भी आप लोगों को प्रोजेक्ट का नाम दे देना है, वो यही आपका नाम, वही आपका यहाँ पे website एड्रेस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को सोच समझ के दे रहा है। अभी मैंने यहाँ पे जनरेट पासवर्ड के ऊपर ही क्लिक करके ये पासवर्ड मैंने यहाँ पे चूज़ कर लिया है, क्योंकि जनरेट पासवर्ड ये हमारे लिए ईजी रहता है। अभी यहाँ पे आप लोगों को कुछ यहाँ पे रैंडम सा कुछ भी नाम वगैरह नहीं देना। जनरेट पासवर्ड के ऊपर अगर आप क्लिक करोगे तो ये नाम मैंने पहले से यूज़ करके रखा है, तो धर्मिष्ठा के बाजू में मैंने यहाँ पे वन लगा दिया। अभी यहाँ पे सबमिट के ऊपर क्लिक करते हैं तो ये सबमिट हो जाएगा। तो देखिए अभी ये यहाँ पे submit create a website been created यहाँ पे आ गया। अभी यहाँ पे आप लोगों को ऑनलाइन बिल्डर है, अपलोड योर साइट है, यहाँ पे इंस्टॉल वर्डप्रेस। तो हमें क्या करना है, वर्डप्रेस को इंस्टॉल करना है। तो जो सेकंड वाला पार्ट है उसे हमने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। एडमिन की जगह आप लोगों को आपका जो भी वर्डप्रेस इंस्टॉल कर रहे हो, तब जो भी यूज़र नेम दे रहे हो, जो भी पासवर्ड दे रहे हो, उसको आप लोगों को यहाँ पे ध्यान में रखना है, क्योंकि उसी को आप लोगों को यहाँ पे लॉगिन करने के टाइम यहाँ पे चूज़ करना होता है। तो ये देखिए अभी मैंने लॉगिन और पासवर्ड और मैंने यहाँ पे कुछ डिटेल्स वगैरह फिल कर दिए हैं। तो अभी ये यहाँ पे वर्डप्रेस यहाँ पे आप लोगों के सामने यहाँ पे इंस्टॉल हो रहा है और ये इंस्टॉल हो रहा है वो भी फ़ोन से ही मैं इंस्टॉल कर रही हूँ। फ़ोन से एक ब्यूटीफुल साइट हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे गाइस, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट। तो यहाँ पे अगर website आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट website बनाना सीखना है तो आप zero triple zero web host के तरफ जा सकते हैं। मैं यहाँ पे किसी website को यहाँ पे प्रमोट नहीं कर रही हूँ, लेकिन ये मैं पर्सनल एक्सपीरियंस है, मैंने यहाँ पे स्टार्टिंग में इस website के थ्रू ही मैंने यहाँ पे सीखने के तौर मैंने भी यहाँ पे यहीं से मैंने स्टार्टअप किया था। इसके लिए मैंने आप लोगों को ये website प्रोवाइड करवा रही हूँ, क्योंकि रेडी टू यूज़ है, बहुत ही ईजी यूज़ कर सकते हो इस website को, ठीक है। तो यहाँ से अगर आप लोगों को सीखने के तौर पर इस website पे यहाँ पे वर्क करना चाहते हो और Adsterra से अर्न करने के थ्रू यहाँ पे वर्क करना चाहते हो ना, तो ये website एकदम बेस्ट है। तो इसके ऊपर आप जा सकते हो। फ्री होस्टिंग और फ्री डोमेन आप लोगों को एक ही प्लेटफॉर्म पे मिल रही है, तो क्या कहना है, ठीक है। तो अभी ये हमारा वर्डप्रेस यहाँ पे इंस्टॉल हो रहा है, कुछ सेकंड में यह हमारे यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगा। तो अभी देखिए हमारा वर्डप्रेस यहाँ पे सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया है। तो अभी ये कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे रेडी कर रहा है हमारा, ठीक है। तो ये अभी हमारा जो पूरा सेटअप हो रहा है वो फ़ोन से ही हो रहा है। अभी कुछ प्लगइन्स वगैरह हमें यहाँ पे इंस्टॉल करने होंगे। देखिए अभी यूज़र नेम, अभी आपका पासवर्ड जो मैंने आप लोगों को बोला था देने के टाइम आपको याद रखना है, तो वो आप लोगों को यहाँ पे फिल कर लेना है और सिंपल यहाँ पे लॉगिन वाला ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप लॉगिन कर लेते हो ना, तो आप लोगों के सामने देखिए अभी ये यहाँ पे नॉट सिक्योर, यहाँ पे रेड कलर का एरो बता रहा है, लेकिन थोड़े ही टाइम में ये आपको यहाँ पे सिक्योर हो जाएगा। मैं आप लोगों को website विजिट करके भी बता दूंगी। देखिए अभी यहाँ पे हमारा वर्डप्रेस यहाँ पे अपलोड हो गया, इंस्टॉल हो गया है। पोस्ट के ऊपर जाएंगे, ऐड न्यू पोस्ट करेंगे। अगर आप यहाँ पे कोई पोस्ट वगैरह भी लिखना चाहते हो तो पोस्ट वगैरह भी यहाँ पे आप लिख सकते हो। बहुत ही अमेजिंग सी ये website हमारी क्रिएट हो गई है और वो क्रिएट भी होकर की है हमने यहाँ पे फ़ोन से ही क्रिएट की है। तो भी ऐसा मत बोलना फ्रेंड्स कमेंट में कि हमारे पास पीसी नहीं है, फ़ोन है, तो हम कैसे करेंगे। तो ये सारा सेटअप देखिए मैं आप लोगों को फ़ोन से ही बता रही हूँ। तो बहुत ही ईजी टू यूज़ है इस website को यहाँ पे यूज़ करना। तो आप लोगों को अगर ऑनलाइन अर्न करना है ना तो इस website के ऊपर जा सकते हो। अभी देखिए हमारे जो website का यहाँ पे इंटरफेस है वो मोबाइल पे यहाँ पे कैसा प्रीव्यू आप लोगों को दिख रहा है। अभी आपको यहाँ पे ना कुछ प्लगइन वगैरह इंस्टॉल करना है, तो ऐड न्यू प्लगइन के ऊपर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे वापस लॉग आउट हो गया है, मैं इसे यहाँ पे लॉगिन कर लेती हूँ, तो ये लॉगिन हो गया। देखिए अभी क्लासिक एडिटर को आप लोगों को यहाँ पे इंस्टॉल कर लेना। मैंने यहाँ पे कुछ सर्च नहीं किया, लेकिन क्लासिक एडिटर मैंने ऐड न्यू प्लगइन किया ना तो ये यहाँ पे आ गया। अभी हमने इसे इंस्टॉल कर दिया, अभी इसे एक्टिवेट कर लेंगे। तो ये जो हमारा प्लगइन है ना वो यहाँ पे सक्सेसफुल यहाँ पे एक्टिवेट हो जाएगा। अभी ये एक्टिवेट हो जाने के बाद हमारा नेक्स्ट पार्ट रहेगा गिटहब के ऊपर अकाउंट क्रिएट करना। गिटहब एक बहुत ही ट्रस्टेबल website है, उसके ऊपर ही मैं डिटेल में एक वीडियो ज़रूर लेके आऊँगी। तो देखिए फ्रेंड्स अभी हमारे यहाँ पे दो जो दो स्टेप था वो यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अभी वर्सल सेटअप इन वर्डप्रेस के साथ हम वर्सल का सेटअप करेंगे। अभी थर्ड वाली स्टेप पे हम आ जाते हैं। अभी थर्ड वाला जो स्टेप है ना वो गाइस मैं आप लोगों को यहाँ पे पीसी पे आप लोगों को सारी वीडियो कवर करूँगी, क्योंकि पीसी पे जो आप लोगों को देखने में भी थोड़ा आ, अच्छे से दिखेगा, लेकिन यही पूरा का पूरा सेटअप आप अपने मोबाइल से भी कर सकते हो। तो मैंने जो मेन सेटअप था ना, जो वर्डप्रेस website को यहाँ पर क्रिएट करना फ्री में, तो वो मैंने आप लोगों को फ़ोन से बता दिया। अभी आगे का जो स्टेप है वो मैं आप लोगों को यहाँ पे पीसी पे बताऊंगी। तो सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पे गिटहब यहाँ पे गूगल में सर्च कर लेना है। गिटहब पे आप लोगों को यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। यहाँ पे ज्वाइन गिटहब के ऊपर आप लोगों को क्लिक करना है। गिटहब के ऊपर मैं एक कंप्लीट वीडियो लाऊंगी, बहुत ही अमेजिंग ये website है, ठीक है। तो देखिए अभी सबसे पहले आप लोगों को आपका यूज़र नेम, ईमेल एड्रेस और पासवर्ड यहाँ पे फिल कर देना है। जैसे आप ये फिल कर दोगे ना तो आपको यहाँ पे कुछ कैप्चा वगैरह फिलअप करने के लिए आएगा, तो वो आप लोगों को फिल कर लेना है। बस बहुत ही ईजी है गिटहब के यहाँ पे अकाउंट क्रिएट करना। तो आप लोगों को सिंपली यहाँ पे जो जो डिटेल्स ये मांगता है वो आप लोगों को फिल कर लेनी है। जैसे फिल कर लेंगे तो आपके ईमेल के ऊपर एक ऐसा कोड आएगा, तो उस कोड को आप लोगों को यहाँ पे पेस्ट करके यहाँ पे उस कोड को दे देना है। तो ये अकाउंट हमारा यहाँ पे क्रिएट होगा। क्रिएट रिपॉजिटरी के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आप लोगों को यहाँ पे कुछ नाम वगैरह दे देना है। यहाँ पे देखिए अभी क्रिएट रिपॉजिटरी के ऊपर क्लिक करके आपके यहाँ पे एक रिपॉजिटरी यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। अभी वर्सल यहाँ पे सेटअप करेंगे तो वर्सल यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे लॉगिन कर लेना है या फिर साइन अप कर लेना है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, हॉबीज़ और प्रो। तो यहाँ पे हॉबीज़ के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आपका नेम दे देना है, जो भी आपका नेम हो वो आपको यहाँ पे टाइप कर लेना है। फिर यहाँ पे आप लोगों को कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। अभी आपने कंटिन्यू विद गिटहब के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप उसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप लोगों को ऑथोराइज वर्सल के ऊपर क्लिक कर देना है। तो आप लोगों के सामने कुछ ऐसा इंटरफेस यहाँ पे आ जाएगा। मैंने ऑलरेडी यहाँ पे प्रोजेक्ट वगैरह बना के रखे हैं, तो यहाँ पे आप लोगों को यहाँ पे ऐड न्यू के ऊपर क्लिक करूँ तो एक और प्रोजेक्ट आप लोगों को यहाँ पे क्रिएट कर लेना है। देखिए अभी न्यू के ऊपर क्लिक करना है, तो अभी आपको इसका नाम रखना है, कोई भी आप नाम रख सकते हो रैंडम सा, जो भी आपका नाम है वो आप जो आपको याद रहे वैसा आप लोगों को यहाँ पे नाम रख लेना है। अभी यहाँ पे क्रिएट के ऊपर आप लोगों को रिपॉजिटरी के ऊपर क्लिक करना, तो आपकी जो रिपॉजिटरी वो यहाँ पे क्रिएट हो जाएंगी। अभी आपको यहाँ पे क्रिएट न्यू फाइल उसके ऊपर क्लिक कर देना है।
तो यहाँ पे आपको तीन फाइल यहाँ पे क्रिएट करनी है क्योंकि यहाँ पे हमें डेटा अपलोड करना है। तो सबसे पहले हम फाइल जो क्रिएट करेंगे वो होगा पेजेस। तो यहाँ पे मैं पेजेस वन करके एक फ़ाइल यहाँ पे क्रिएट कर लेती हूँ। अभी आप इसे यहाँ पे सेव करने जाएंगे तो ये सेव नहीं होंगी, तो यहाँ पे आपको स्लैश देना है। स्लैश देने के बाद अभी मैं कर दूंगी इसे वन। वन कर देने के बाद यहाँ पे मैं नीचे वापस जाऊंगी और इसे फाइल को कर दूंगी सेव। तो अभी हमारी एक फाइल यहाँ पे क्रिएट हो गई। अभी हम सेकंड फाइल यहाँ पे क्रिएट करेंगे, ऐड न्यू के ऊपर क्लिक करेंगे और क्रिएट न्यू फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे। याद रहे अभी यहाँ पे लिखेंगे पब्लिक। यहाँ पे आप लोगों को स्मॉल लेटर यहाँ पे यूज़ करना है, नो आप लोगों को आप, आ, यहाँ पे कैपिटल लेटर यूज़ नहीं करना है। यहाँ पे मैंने टू लिख दिया। अभी यहाँ पे सेव फाइल के ऊपर मैं क्लिक करूँगी तो ये हमारी हो गई सेकंड फाइल यहाँ पे बन गई है। अभी हम जो थर्ड वाली फाइल है वो भी हम ऐसे ही क्रिएट न्यू फाइल के ऊपर जाएंगे और एक थर्ड वाली फाइल है वो भी हम यहाँ पे क्रिएट कर लेंगे, ठीक है। तो स्टाइल करके ही हमने यहाँ पे दे दिया है। अभी यहाँ पे जाएंगे और स्लैश करेंगे और यहाँ पे कुछ वन वगैरह नंबर्स वगैरह दे देंगे क्योंकि तीसरी, तीसरी फाइल है हमारी, तो यहाँ पे हमने नंबर थर्ड यहाँ पे दे दिया है। अभी हम वापस जाएंगे हमारे नाम के ऊपर। अभी यहाँ पे देखिए ये हमारी दो यहाँ पे फाइल यहाँ पे तीन फाइल यहाँ पे हमारी बन चुकी है। सबसे पहले पहली फाइल को डबल क्लिक करके ओपन कर लेना है और यहाँ पे जाना है ऐड फाइल के ऊपर जाना है और यहाँ पे अपलोड फाइल के ऊपर क्लिक कर देना है। अभी यहाँ पे चूज़ फाइल के ऊपर क्लिक करना। अभी ये जो फाइल है, ये जो तीन फाइल है वो मैं आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक वगैरह प्रोवाइड करवा दूँगी। इंस्टेंट आप लोगों को मेरे डिस्क्रिप्शन में ही इसके लिंक वगैरह मिल जाएंगे, ठीक है। तो आप लोगों को इस फाइल को, जो फाइल में आप लोगों को पेजेस में है ये तीन फाइल, तो ये तीन फाइल को हम यहाँ पे ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद ये यहाँ पे अपलोड हो जाएंगी और सबमिट चेंज के ऊपर हम क्लिक कर देंगे तो ये यहाँ पे सबमिट हो जाएगा। अभी जो सेम प्रोसेस वही हम करेंगे। ऐड फाइल में जाएंगे, सेकेंड वाला जो हमारी फाइल है उसमें गए, चूज़ फाइल में गए और जो हमारे यहाँ पे एक तीन आप लोगों को यहाँ पे दो लोगो मिलेंगे सी एस एस में, तो उसको हम यहाँ पे ओपन कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे चेंज सेव के ऊपर क्लिक है। अभी अभी थर्ड नंबर की जो स्टाइल है उसमें जाएंगे, अपलोड फाइल के ऊपर जाएंगे, चूज़ फाइल के ऊपर जाएंगे। अभी यहाँ पे भी आप लोगों को सेम वही प्रोसेस दोहरानी, इस फाइल को यहाँ पे ओपन कर लेना है, ठीक है। और सबमिट चेंज के ऊपर यहाँ पे क्लिक कर देना।
अभी वापस जाएंगे, यहाँ पे ऐड न्यू फाइल के ऊपर जाएंगे और यहाँ पे अपलोड फाइल में जाएंगे और वापस सेम प्रोसेस यहाँ पे चूज़ फाइल के ऊपर जाएंगे। अभी यहाँ पे आप लोगों को ये सारे के सारे जो फोल्डर दिख रहे हैं ना, वो सभी को आप लोगों को यहाँ पे सिलेक्ट ऑल कर देना, यहाँ पे ओपन कर लेना, इसे यहाँ पे अपलोड कर देना है। अभी यहाँ पे आप लोगों को सबमिट चेंज के ऊपर क्लिक कर देना है।
अभी सबसे पहले आप लोगों को जो रो फाइल बनाई थी हमने सबसे पहले उन सभी फाइलों को आप लोगों को यहाँ पे डिलीट करते हैं। सबसे पहले जो पेजेस वाली फाइल है रो फाइल, उसको हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। फर्स्ट वाली जो फाइल है उसके ऊपर क्लिक करेंगे। अभी यहाँ पे देखो डिलीट वाला ऑप्शन है, डिलीट वाला ऑप्शन पे जाके इसे हम कर देंगे डिलीट और इसे हम यहाँ पे सेव कर देंगे। तो ऐसे ही करके जो जो हमने तीन फाइलें बनाई थी ना, ये सेकंड नंबर की फाइल है, ये सब हमने अपलोड करने के लिए फाइलें बनाई थी। तो अभी इस फाइल का हमें यहाँ पे कोई भी ज़रूरत नहीं, तो सबमिट चेंज के ऊपर हम क्लिक करेंगे और जो थर्ड वाली जो फाइल है ये रही, तो इसे भी हम कर देंगे यहाँ से डिलीट। तो सारी की सारी फाइल आप लोगों को यहाँ से डिलीट कर देनी। तो सेम सेटिंग को आप लोगों को यहाँ पे देख लेना है बड़े ध्यान से।
तो बस ये सारी की सारी अभी जो हमारा काम था यहाँ पे, ये हमारे यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। अभी हमें जाना है वर्डप्रेस में। वर्डप्रेस में जाने के बाद अभी हम ऐड न्यू प्लगइन के ऊपर यहाँ पे सर्च करेंगे। तो देखिए हमें सर्च क्या करना है वो देख ले। ग्राफिक करके हमें यहाँ पे सर्च करना है। तो यहाँ पे देखिए ये फर्स्ट वाला इसका लोगो आइकॉन वगैरह देख लीजिएगा। इंस्टॉल करने के बाद इसे हम सिंपली एक्टिव कर लेंगे। अभी इसकी सेटिंग वगैरह कर देंगे। तो यहाँ पे इसकी सेटिंग में जाएंगे। तो इंस्टॉल करने के बाद ये प्लगइन हमें यहाँ पे दिख जाता है। तो उसकी सेटिंग में देखिए आपको ये वाला यूआरएल है ना, उसको यहाँ से इसे हमें कॉपी कर लेना। कॉपी कर लेने के बाद अभी आप लोगों को यहाँ पे गिटहब में आ जाना है। पेजेस के ऊपर यहाँ पे राइट क्लिक करना है, ठीक है। पेजेस को डबल क्लिक करेंगे तो भी चलेगा। अभी यहाँ पे सौ फर्स्ट वाली फाइल है उसको यहाँ पे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद तो अभी यहाँ पे जो आपको फाइल मिल रही है यहाँ पे पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करना है। अभी इस फाइल को आपको एडिट करना है। सेवन नंबर वाला जो यहाँ पर कंटेंट हमारा दिख रहा है ना आप लोगों को, जो लास्ट में ये जो यूआरएल दिख रहा है, इस यूआरएल को आप लोगों को यहाँ पे सिलेक्ट ऑल करके यहाँ पे इतना सिलेक्ट कर लेना है। फिर यहाँ पे जो हमने यूआरएल यहाँ पे कॉपी किया था ना, इस वाले यूआरएल को हमने यहाँ से पूरा यहाँ से कर लेना है कॉपी। कॉपी जो किया था वो यहाँ पे पेस्ट कर देना। लास्ट वाला जो डॉट है उसे हम कर लेंगे यहाँ से रिमूव। अभी जो सेकंड नंबर वाली हमारी एडिटिंग है वो देखिए ट्वेंटी टू नंबर की जो लाइन है, तो यहाँ पे इस डोमेन को हटा के आपको अपना डोमेन यहाँ पे पेस्ट कर देना है। अपना डोमेन जो अपना भी वर्डप्रेस पे जो website बनाई उसकी यूआरएल को आपको कॉपी करके यहाँ पे उसे दे देना है। तो अगर आप लोगों को Adsterra की डायरेक्ट लिंक यहाँ पे देखिए, ये डोमेन लगाने का मतलब ये है कि आप अपनी website पे यहाँ पे ट्रैफिक लाना चाहते हैं, तो इसके लिए आप यहाँ पे ये वाला डोमेन यहाँ पे ऐड करें। लेकिन आप लोगों को आपकी वर्ड यहाँ पे Adsterra अकाउंट में जाना है, डायरेक्ट लिंक वाला ऑप्शन है, यहाँ पे ऐड क्रिएट न्यू लिंक के ऊपर क्लिक करना है, नॉट अडल्ट के ऊपर क्लिक करना है, गेमिंग के ऊपर क्लिक। अभी यहाँ पे देखिए ऐड के ऊपर क्लिक करके आपको आपकी जो डायरेक्ट लिंक है वो यहाँ पे आप लोगों को मिल जाएंगी। उसे आप लोगों को कॉपी करना है। कॉपी कर लेने के बाद आपकी जो डायरेक्ट लिंक है वो आप लोगों को आपका जो डोमेन है उसकी जगह आप लोगों को आपकी जो डायरेक्ट लिंक है उसको यहाँ पे लगा देना है। फिर यहाँ पे जो लास्ट वाला जो पोर्शन है ना इतना सा, तो इसको आप लोगों को यहाँ से डिलीट कर देना, मतलब रिमूव कर देना है, ठीक है। तो उससे क्या होगा, ये जो आपकी डायरेक्ट लिंक है वो आप कहीं पर भी इसे शेयर कर पाओगे वर्सल ऐप के थ्रू। बस अभी आप लोगों को यहाँ पे इसे सेव कर देना है। अभी फिर से आप लोगों को आ जाना है वर्सल में। वर्सल में आ जाने के बाद आप लोगों को इसे एक बार यहाँ पे रिफ्रेश कर देना है। अभी आपको यहाँ पे ऐड न्यू के ऊपर अभी प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक करना दिया। जैसे आप प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक करते हो, जो आपने रिपॉन्सर यहाँ पे बनाई होंगी अपने नाम की, वो आप लोगों को यहाँ पे फर्स्ट ही शो हो जाती है। अभी आप लोगों को यहाँ पे इंपोर्ट के ऊपर क्लिक करना है। अभी यहाँ पे आप लोगों को नाम वगैरह यहाँ पे दिख रहा है। बस उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे डिप्लॉय के ऊपर क्लिक कर देना है। कोई भी अगर नाम वगैरह चेंज करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। जैसे ही डिप्लॉय के ऊपर क्लिक तो आप लोगों के सामने ऐसा कुछ ऑप्शन यहाँ पे आ जाता है। तो अभी देखिए हमारे यहाँ पे प्रोजेक्ट बन के रेडी हो गया है। अभी देखिएगा यहाँ पे कॉन्ग्रेचुलेशन का भी यहाँ पे हमारे ऑप्शन आ गया है। तो हमारा जो प्रोजेक्ट है वो यहाँ पे फिनिश हो गया है बन तो अभी हमें यहाँ पे एक डोमेन मिल चुका है। देखिए आप लोगों को भी आपके नाम का एक डोमेन यहाँ पे मिल गया होगा। अभी इस डोमेन को आप यहाँ पे कहीं पे भी शेयर कर पाओगे, ये कहीं पे भी ब्लॉक नहीं होगा, कहीं पे भी ये रुकेगा नहीं। तो हम इसे अभी न्यू टैब में ओपन करके आप लोगों को यहाँ पे दिखा देते। देखिए ये हमारा जो डोमेन है ये यहाँ पे न्यू टैब में भी ये ओपन हो रहा है, कहीं पे भी ये ब्लॉक नहीं होगा। अभी आपको आ जाना है वर्डप्रेस में। वर्डप्रेस में आने के बाद न्यू पोस्ट के ऊपर क्लिक करना है। एक न्यू पोस्ट आप लोगों को यहाँ पे क्रिएट कर लेना है। कोई भी कॉपी पेस्ट ही पोस्ट आप लोगों को करनी है, क्योंकि हम यहाँ पे कोई एडसेंस का अप्रूवल तो लेने ही नहीं वाले, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे कोई भी रैंडम सा पोस्ट हम यहाँ पे क्रिएट कर लेंगे, कोई भी दो चार इमेज यहाँ पे लगा देंगे। फिर इमेजेस में आने के बाद फ्यूचर इमेज भी हमें यहाँ पे लगा देनी है। फ्यूचर इमेज में हम कोई भी एक रैंडम से यहाँ पे फ्यूचर इमेज हम यहाँ पे अपलोड कर लेंगे। अभी पब्लिश कर हो जाने के बाद अभी देखेंगे ये साइट को हमें थोड़ा यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे तो हमारी जो पोस्ट है जो पब्लिश हो गई है तो थोड़ा यहाँ पे मैं ब्लर कर दूंगी फ्रेंड्स, ठीक है। तो थोड़ा यहाँ पे इशू वगैरह नहीं आएगा, तो हमारी वीडियो भी यहाँ पे यूट्यूब पे रहेंगी। तो देखिए हमारी जो पोस्ट है वो यहाँ पे पब्लिश भी हो गई है। जो फ्री डोमेन फ्री होस्टिंग पे हमने पोस्ट भी आप लोगों को यहाँ पे क्रिएट करके अभी यहाँ पे देखिए सेटिंग में जाना है, अभी परमा लिंक में जाना है। अभी यहाँ पे आने के बाद पोस्ट नेम के ऊपर क्लिक करना है। अभी यहाँ पे सेव चेंजेस के ऊपर हमें क्लिक कर देना है। अभी आपकी जो डेट है वो यहाँ पे रिमूव हो चुकी है। अब आपको क्या करना है, अभी आपको क्या करना है, कोई भी यहाँ पे लिंक को यहाँ पे ओपन, कोई भी एक पोस्ट को हम यहाँ पे ओपन कर लेंगे, या फिर आप यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए ये जो हमारी परमा लिंक है उसके लास्ट वाला जो इतना हेडिंग है वो हम यहाँ से इतना कॉपी कर लेंगे। फिर इसके बाद आप लोगों को यहाँ पे वर्सल में यहाँ पे आ जाना है। फिर यहाँ पे स्लैश दे के आपका जो डोमेन था जो हमने अभी कॉपी किया था उसे यहाँ पे पेस्ट कर देना है। तो अभी देखिए ये इस यूआरएल को आप कहीं पे भी शेयर कर कर पाओगे, ठीक है। लेकिन हम इसे शेयर करेंगे और ये रीडायरेक्ट नहीं होगा हमारे उस वाले डायरेक्ट लिंक के ऊपर। तो हमें यहाँ पे देखिए अगर ये ओपन करते हैं तो यहाँ पे हमारी पोस्ट ही यहाँ पे ओपन हो जाती है। तो अभी हमें क्या करना है, फेसबुक के ऊपर इसे ओपन करना है, फेसबुक के ऊपर इसे शेयर करना है। फेसबुक के साथ ये जो website है ये एकदम वेरीफाई है, फुल्ली वेरीफाई, तो ये फेसबुक इसे कभी भी यहाँ पे बैन नहीं करेगा। तो आप इसे सिक्योरली फेसबुक पे यहाँ पे शेयर कर पाओगे। तो देखिए हमने यहाँ पे जो एडिट किया था वहाँ पे मैं आप लोगों को थोड़ा डिटेल में समझा देती हूँ। देखिए अब ये खुद कह रहा है, यहाँ पे मैं थोड़ा जूम करके बता देती हूँ कि अगर इस आप लोगों को ये लिंक आप फेसबुक में अगर शेयर करते हो तो ये वहाँ से रीडायरेक्ट होगा, ठीक है। तो मतलब आप इस लिंक को यहाँ पे आपकी जो adsterra की जो डायरेक्ट लिंक हमने जो यहाँ पे लगाई थी वो फेसबुक के थ्रू वहाँ पे रीडायरेक्ट होंगे। देखिए अगर आप चाहते कि इसी को आप पिंटरेस्ट पे शेयर कर तो इस कोड को यहाँ से कॉपी करके आप लोगों को यहाँ पे आ जाना है चैट जीपीटी में। अभी यहाँ पे आके आप लोगों को generate same code for YouTube, इसके आगे आप लोगों को ऐसे कॉमा लगाना है, फिर यहाँ पे कंट्रोल we करके जो कोड हमने कॉपी किया था उसे पेस्ट कर देना है, फिर ओके के ऊपर क्लिक कर देना है। तो अभी देखिए ये इसने चैट जीपीटी ने हमें इस कोड को यहाँ पे यूट्यूब पे भी हम यहाँ पे शेयर कर पाएंगे, वैसा हमने यहाँ पे एक लिंक दे दिया। अभी डिस्क्रिप्शन में आप इस यूट्यूब में यहाँ पे इस लिंक को भी आप दे सकते हो।
अभी गाइस ये जो ट्रिक मैं आप लोगों को बता रही हूँ ये एकदम हंड्रेड परसेंट यहाँ पे आ ये वर्क करती है, लेकिन आप लोगों को आपके फेसबुक के मेन अकाउंट को रिस्क नहीं लेना है, क्योंकि मैं भी जो ट्रिक यहाँ पे काम करती हूँ अपने फेसबुक का जो मेन अकाउंट है उसे छोड़ के जो मैंने अनदर अकाउंट अनदर पेज वगैरह बनाया है तो वहाँ पे मैं ये वगैरह काम करती हूँ। हाँ, लेकिन आप अगर वैलिड तरीके से यहाँ पे जेन्युइन website के आपकी कोई website है उसके ऊपर अगर आप फेसबुक से कहीं से ट्रैफिक लेना चाहते हो, किसी सोशल प्लेटफॉर्म से ट्रैफिक लेना चाहते हो, तो आप लोग इस ट्रिक को वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मैं आप लोगों को इस वर्क को मैं आप लोगों को मना ही करूँगी कि आप अपने फेसबुक के मेन पेज पे इस वर्क को ना करें, तो ये आप लोगों के लिए बेटर रहेगा, ठीक है। तो फिर मत बताना कि ये चीज़ मैंने आप लोगों को बताई नहीं, क्योंकि ये जो हम आप काम बता रहे हैं ये एकदम इनवैलिड वर्क है। तो आप इस वर्क को फेसबुक के आपके मेन अकाउंट को छोड़ के अगर बाकी अकाउंट पे करना चाहते हो तो वेल एंड गुड, इससे आप कर सकते हो। अगर ये Adsterra के जो डायरेक्ट लिंक है उसके ऊपर आप इसको वर्क कर सकते हो। अगर यहाँ पे Adsterra के बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन आते हैं कि मैम Adsterra पे हमें क्लिक वगैरह नहीं आती, तो फेसबुक के guys million of million user daily की यहाँ पे एक्टिव रहते हैं। तो आपको एक ऐसी अमेजिंग यहाँ पे पोस्ट क्रिएट करनी है जिससे यूज़र फेसबुक पे आपकी पोस्ट को देख के उस पर क्लिक करे।
जी है।
ये भी एक थॉट था गाइस, मैंने आप लोगों को बताया था। तो ऐसी अमेजिंग तरीके से ऑनलाइन अर्निंग के थ्रू ही आप लोगों को एक पोस्ट क्रिएट करनी है और वो जब भी क्लिक करेगा तो वो रिडायरेक्ट हो जाएगा आपकी Adsterra की डायरेक्ट लिंक के ऊपर, ठीक है। तो अभी आप यहाँ पे मैंने आप लोगों की सेटिंग यहाँ पे दिखाई थी, देखिए 22 नंबर की जो यहाँ पे हमारे Adsterra का जो हमने यहाँ पे कोड डायरेक्ट लिंक लगाई थी, तो उसकी जगह आप लोगों को आपकी website का यहाँ पे लिंक यहाँ पे पेस्ट कर देने। तो उससे क्या होगा कि आपके यहाँ पे जो भी आपकी एक्सटर्नल अप्रूवल जो साइट है उसके ऊपर अगर आप विजिटर चाहते हो, उसके ऊपर अगर आप ट्रैफिक चाहते हो तो आप वहाँ से ट्रैफिक ले सकते हो। अगर अनदर साइट पे आप शेयर करना चाहते हो तो वो मैंने आप लोगों को चैट जीपीटी का एक ऑप्शन वहाँ पे दिखा दिया कि चैट जीपीटी को कैसे आप लोगों को कोड को यहाँ पे वो अपने हिसाब से कोड वो आप लोगों को जनरेट करके दे देगा। एक कोड आप लोगों को उसको वहाँ पे दे देना है, फिर बोल देना है कि इस कोड को यहाँ पे कन्वर्ट कर दो कि यहाँ इस website पे हम इसे शेयर कर पाएंगे। तो देखिए अभी हमारे यहाँ पे जो फोर स्टेप था वो ऑलमोस्ट यहाँ पे ख़त्म हो गए हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो फ्रेंड्स तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। Thank you for watching.